नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट डीआरडीओ की तरफ से है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत की तरफ से भी एक बार फिर से बे ऑफ बंगाल के ऊपर एक नोटम वार्निंग को इशू किया गया है और इसे अभी 13 और 15 दिसंबर के बीच इशू किया गया है। इस वार्निंग को अभी लगभग एक हज़ार दो सौ छियानवे किलोमीटर के दायरे में इशू किया गया है और उम्मीद किया जा रहा है कि इस दौरान निर्भय मिसाइल की टेस्टिंग होने वाली है। इसकी कोऑर्डिनेट्स को अभी डिटरस फा की तरफ से ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया गया था, जिससे साफ होता है कि जिस रीजन में इस वार्निंग को इशू किया गया है ये कोई बैलिस्टिक मिसाइल की बात नहीं होने वाली है, जिस वजह से उम्मीद है कि ये कोई बैलिस्टिक मिसाइल की टेस्टिंग नहीं होने वाली है। अब जब तक टेस्ट नहीं होता है तब तक ये क्लियरली बताना मुश्किल है कि कौन सी मिसाइल की टेस्टिंग की जाएगी। इसी बीच कुछ दिन पहले मैंने आप सभी को बताया था कि डीआरडीओ की तरफ से सात और नौ तारीख के बीच भी एक नोटम वार्निंग को इशू किया गया था और इसे करीब तीन सौ बीस किलोमीटर के दायरे में इशू किया गया था। अब इसको लेके अभी कुछ रिपोर्ट सामने आ रहे थे जिसमें ये बताया जा रहा कि आज शाम को लगभग तीन बजे के आसपास डीआरडीओ की तरफ से किसी मिसाइल की टेस्टिंग की गई थी और इस मिसाइल को अब्दुल कलाम आइलैंड की लॉन्चिंग कॉम्प्लेक्स तीन से फायर किया गया था। लेकिन एक्चुअली किस मिसाइल की टेस्टिंग की गई थी इसको लेके तब तक डीआरडीओ की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट को इशू नहीं किया गया था और हमारी लोकल मीडिया ओटीवी की तरफ से इसको निर्भय मिसाइल की टेस्टिंग बताया जा रहा था, जो कि शायद गलत रिपोर्ट होने वाली है, क्योंकि अभी-अभी लाइव फर्स्ट defence की तरफ से आज की टेस्ट की इमेज को ट्वीट किया गया था जिसमें VLSRSAM की टेस्ट की बात की गई है और ये VLSRSAM की नवल वर्जन है। वैसे इसकी दो वेरिएंट को यहाँ पे बनाया जा रहा है, जो कि एक ट्रक माउंटेड सिस्टम होने वाली जिसे indian एयरफोर्स इस्तेमाल करेगी और एक कैनिस्टर बेस्ड सिस्टम होने वाला है जिसको indian नेवी में इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि आगे चल के indian नेवी की बैरक वन सिस्टम को रिप्लेस करने वाली है। और जो नेवल वेरिएंट की अभी टेस्टिंग की गई थी इसकी रेंज अभी पंद्रह किलोमीटर तक बताया गया, लेकिन जो एयरफोर्स वर्जन होने वाला है उसकी रेंज चालीस किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और जब तक आप ये वीडियो देख पा रहे होंगे तब तक तो डीआरडीओ की तरफ से अपने ऑफिशियल प्रेस रिलीज को इशू कर दिया गया और साथ ही इसकी वीडियो को भी रिलीज कर दिया गया है। अगला अपडेट कामोव के टू टू सिक्सटी हेलीकॉप्टर को लेके है। आप सबको पता होगा कि भारत और रशिया के बीच दो हज़ार पंद्रह से ऐसे दो सौ कामोव हेलीकॉप्टर्स को लेके एक डील को लेके फाइनल करने के लिए कोशिश किया जा रहा है, जिसमें पहले साठ हेलीकॉप्टर को रशिया की तरफ से भारत को सीधे तौर पर सप्लाई किया जाएगा और बाकी बचे एक सौ चालीस हेलीकॉप्टर्स को भारत में ही मैन्युफैक्चर किया जाएगा।
लेकिन अभी तक ये डील फाइनल नहीं हुआ है और इस पर अभी indian मीडिया की तरफ से ये बताया जा रहा है कि मे भी भारत की तरफ से यहाँ पर जानबूझकर kamov 226t helicopter की डील को डिले किया जा रहा है, क्योंकि आगे चल के भारत kamov 226t helicopter की जगह में अपनी खुद की लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को इंडक्ट करना चाहता है। जबकि अभी हाल ही में रशिया की Federal Service for Military and Technical Cooperation के डायरेक्टर दिमित्री सुगायब ने बताया कि रशिया की तरफ से अभी KA-226T helicopter को लेके भारत को एक बहुत ही अच्छा ऑफर दिया गया, जिसको भारत कभी भी इनकार नहीं कर पाएगा। और रशिया की तरफ से बताया गया कि वो अभी अपनी तरफ से भारत को जितना हो सके उतना कंसेशन दिया जा रहा है, लेकिन अभी भारत की तरफ से कुछ एडिशनल डिमांड को किया जा रहा है, जिसमें सहमत होने के लिए रशिया को एडिशनल अप्रूवल मिलने का वेट करना पड़ रहा है। अगला अपडेट साइबर सिक्योरिटी को लेके। आजकल हम टेक्नोलॉजी के ऊपर जितना डिपेंडेंट होते जा रहे हैं, वैसे वैसे साइबर सिक्योरिटी का खतरा भी बढ़ता जा रहा है। ऐसे में भारत की तरफ से अभी 7 और 8 तारीख को एक साइबर सिक्योरिटी सेमिनार को अरेंज किया गया है और इसमें china, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan और pakistan भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं। अब इस सेमिनार को शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अरेंज किया जा रहा है, जिस वजह से इसमें pakistan भी पार्टिसिपेट करने वाला है। अब ये शायद पिछले 2 साल में पहली बार होने वाला है जहां पर pakistan की तरफ से ऐसे कोई इंटरनेशनल मंच में शामिल होने का फैसला किया जा रहा है, जिसको भारत की तरफ से होस्ट किया जा रहा है, क्योंकि 2019 के बाद से भारत और pakistan के बीच जो बायलैटरल रिलेशन था वो काफ़ी ख़राब हो गया था और दोनों देशों की तरफ से एक दूसरे के साथ कोई भी डायरेक्ट बातचीत किया नहीं जा रहा था। पिछले महीने भी भारत की तरफ से रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग में pakistan को आमंत्रित तो किया गया था, लेकिन उसमें pakistan की तरफ से पार्टिसिपेट न करने का फैसला किया गया था। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।